नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में AC live line detector का वर्किंग मॉडल बनाना सीखेंगे। AC live line detector school college के लिए एक यूनिक प्रोजेक्ट है। इसका उपयोग इलेक्ट्रिक वायर में करंट की प्रेजेंस चेक करने के लिए करते हैं। अंडरग्राउंड केबल में यदि कोई फॉल्ट खराबी होता है तो हम अपने इस प्रोजेक्ट के द्वारा बिना खुदाई किए बिल्कुल सही जगह पर फॉल्ट को खोज लेते हैं। यदि केबल में एसी करंट है तो इस प्रोजेक्ट में लगे एंटीना वायर के केबल के पास लाने पर प्रोजेक्ट में लगा एलईडी बल्ब व बजर ऑन हो जाता है। जहां पर केबल में फॉल्ट है उसके आगे जाने पर एलईडी बल्ब अपने आप ऑफ हो जाता है। इस तरह हम वायर या केबल को बिना टच करे फॉल्ट को चेक कर सकते हैं। यह प्रोजेक्ट हमारे पास कंप्लीट उपलब्ध है। हमारे दिए हुए फ़ोन नंबर पर संपर्क कर आप मंगवा सकते हैं। AC live line detector का यह डायग्राम है, आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। इसमें एक आईसी लगेगा जिसका नंबर है 4017। एक 1K का रेजिस्टेंस लगाएंगे, एक बजर, एक एलईडी बल्ब।
इन तीनों वायर को बैटरी के नेगेटिव वायर से कनेक्ट करेंगे। नीले वाले वायर को रेजिस्टेंस के टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे। रेजिस्टेंस के टर्मिनल से एलईडी बल्ब बजर को आपस में कनेक्ट करेंगे। एलईडी बल्ब व बजर को नेगेटिव वाले पॉइंट से कनेक्ट करेंगे। अब हमारा सर्किट कंप्लीट हुआ। अब हम इसमें 9 वोल्ट की बैटरी लगाकर इसे हम चेक करेंगे। अब हम देखते हैं कि इस प्रोजेक्ट को बिजली वायर के पास ले जाने पर इस प्रोजेक्ट में लगा एलईडी बल्ब बजर इंडिकेट करने लगता है और दूर ले जाने पर यह बंद हो जाता है। हमारा यह प्रोजेक्ट आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। यह प्रोजेक्ट हमारे पास कंप्लीट उपलब्ध है। हमारे दिए हुए फ़ोन नंबर पर संपर्क कर आप मंगवा सकते हैं।